नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Daily Study में। इस वीडियो में देखेंगे छठी शताब्दी ईसा पूर्व से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं आपके एग्जाम के लिए, वो सब हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो आप शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। भारत में सबसे पुराना लौह युग किससे जुड़ा हुआ है? चित्रित धूसर मृदभांडों के साथ, काले और लाल मृदभांडों के साथ, गेरू रंग के मृदभांडों के साथ या उत्तरी काली पॉलिश वाले मृदभांडों के साथ। तो मैं आपको बता दूं कि भारत में सबसे पुराना लौह युग चित्रित धूसर मृदभांडों के साथ जुड़ा है, यानी कि ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा, चित्रित धूसर मृदभांडों के साथ। नेक्स्ट, छठी शताब्दी ईसा पूर्व मगध में किसका विशाल भंडार था? तो मैं आपको बता दूं कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व मगध राज में लौह का विशाल भंडार था। ऑप्शन डी नंबर ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा, लौह। नेक्स्ट, मगध के उत्थान के लिए कौन सा प्रथम शासक उत्तरदायी था? तो मैं आपको बता दूं कि बिंबिसार मगध की गद्दी पर पाँच सौ चौवालीस ईसा पूर्व बैठा था और इसने राजगृह, राजगृह जो कि बिहार में है, इनका निर्माण करके उसको अपनी राजधानी बनाया और यह बौद्ध धर्म का अनुयायी था। यानी कि इसका उत्तर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन बिंबिसार। मगध के उत्थान के लिए बिंबिसार प्रथम शासक उत्तरदायी था, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, उस राज्य का नाम बताइए जिसने पहली बार युद्ध में हाथियों का इस्तेमाल किया था। बहुत अच्छा प्रश्न है और बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मगध राज ने पहली बार युद्ध में हाथियों का इस्तेमाल किया था, यानी कि इसका उत्तर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन। क्यों किया था मगध राज्य हाथियों का सबसे पहले? क्योंकि मगध राज्य में पाए जाने वाले जंगलों में हाथी बहुत ज़्यादा हुआ करते थे, इसलिए हाथियों का इस्तेमाल किया जाता था, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखने के लिए प्रयुक्त भाषा कौन थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा A number option Sanskrit. Next, Herodotus को क्या माना जाता है? बहुत आसान सा प्रश्न है और बहुत अच्छे प्रश्न है। इसका उत्तर हो जाएगा हेरोडोटस को इतिहास का जनक माना जाता है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट, अलेक्जेंडर या सिकंदर और पोरस ने लड़ाई कहाँ पर लड़ी थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन झेलम में। अलेक्जेंडर और पोरस ने लड़ाई लड़ी थी झेलम में। नेक्स्ट, किसकी सेना ने ग्रीक शासक सिकंदर के साथ झेलम नदी के तट पर मुकाबला किया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पोरस। पोरस सेना ने ग्रीक शासक सिकंदर के साथ झेलम नदी के कट, तट पर मुकाबला किया था, ऑप्शन बी सी। नेक्स्ट, यहूदियों के धार्मिक पाठ का क्या नाम है? तो मैं आपको बता दूं कि यहूदियों के धार्मिक पाठ का नाम मूसा संहिता है और इनका पूजा स्थल सिनागोस के नाम से जाना जाता है। और एक बात ध्यान में रखना है कि त्रिपिटक बौद्धों का पवित्र ग्रंथ है, यानी कि इसका सही उत्तर हो जाएगा यहूदियों के धार्मिक पाठ का नाम मूसा संहिता है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मगध के राजवंशों को काल क्रमानुसार लिखिए। क्या नंद आया पहले, शिशुनाग, मौर्य या हर्यक? तो मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले हर्यक वंश आए जो 544 ईसा पूर्व से 412 ईसा पूर्व रहे। उनके बाद आया शिशुनाग वंश जो 412 ईसा पूर्व से 345 ईसा पूर्व रहे। और फिर आए नंद वंश जो कि 345 ईसा पूर्व से 322 ईसा पूर्व रहे। और अंत में आया मौर्य वंश जो 322 ईसा पूर्व से एक सौ चौरासी ईसा पूर्व रहे। तो यानी कि इसका सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। सबसे पहले आया हर्यक वंश और उसके बाद आया शिशुनाग, फिर आया नंद और अंत में आया मौर्य। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, महाभाष्य किसने लिखा था? बहुत आसान सा प्रश्न है और बहुत अच्छा प्रश्न है। तो मैं आपको बता दूं कि महाभाष्य के रचनाकार पतंजलि थे, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। और इस ग्रंथ से यह जानकारी मिलती है कि मौर्य शासकों ने आर्थिक संकट से बचने के लिए यानी कि उबरने के लिए देव प्रतिमाएं बनवा कर बिकवाई थी। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित नामों से प्राचीन भारत के चिकित्सकीय त्रय की पहचान करिए। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन, चरक, सुश्रुत और वाग्भट। आपको बता दें कि चरक, सुश्रुत और वाग्भट को चिकित्सकीय त्रय के नाम से जाना जाता है और ये तीनों ही चिकित्सक आयुर्वेद में महारथी हासिल किए थे, ऑप्शन सी। तो दोस्तों ये थे छठी शताब्दी से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को प्लीज़ शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ और वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। Thank you, thank you so much. Video को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।